नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Samsung Galaxy M32 5G vs Moto G 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Galaxy M32 5G में 6.46 इंच जबकी Moto G 5G में 6.54 इंच की लेंथ मिलती है विद्थ की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही 3 इंच की विद्थ मिलती है बात करें थिकनेस की तो Galaxy M32 5G में 0.36 इंच जबकि Moto G 5G में 0.39 इंच की थिकनेस मिलती है जोकि Galaxy M32 5G से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो Galaxy M32 5G में 205 ग्राम्स जबकि Moto G 5G में 212 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जोकि Galaxy M32 5G से ज्यादा है तो चलिए अब हम दिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Galaxy M32 5G में TFT जबकि Moto G 5G में LTP SLCD की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों phone में सेम ही 20 Ratio 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Galaxy M32 5G में 6.5 inches जबकि Moto G 5G में 6.7 inches मिलती है डिस्प्ले रेसलूशन Galaxy M32 5G में 720 x 1600 और Moto G 5G में 1080 x 2400 मिलता है Screen to Body Ratio Galaxy M32 5G में 80.63 प्रतिशत जबकि Moto G 5G में 85.74 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Galaxy M32 5G में 270 pixel प्रतिश जबकि Moto G 5G में 393 pixel प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताई की जोकी Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Galaxy M32 5G में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Moto G 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Galaxy M32 5G में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 6 different features मिलते है और Moto G 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है हार्डवेर में सबसे पहेले CPU जोकी स्पीट के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं GPU की बात करें तो, Galaxy M32 5G में Mali G57 MC3 जबकि Moto G5G में Adreno 619 नेता है चिप सेट की बात करें तो, Galaxy M32 5G में MediaTek Dimensity 720 MT685 3V और Moto G5G में Qualcomm Snapdragon 750G मिलता है बात करें RAM की तो, Galaxy M32 5G में 2 वैरियंट देखने को मिलता है जिसमें 6 गीगाबाइट 8 गीगाबाइट की रेम मिलती है जबकि Moto G5G में एक ही वैरियंट देखने को मिलता है जिसमें 6 गीगाबाइट रेम मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं वो Galaxy M32 5G में 2 वैरियंट देखने को मिलता है जिसमें 128 गीगाबाइट 128 गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है जबकि Moto G5G में एक ही वैरियंट देखने को मिलता है जिसमें 128GB स्टोरेज मिल जाती है Expandable Memory दोनों फोन में up to 1TB है Operating System की बात करे तो Galaxy M32 5G में Android V11 जबकि Moto G 5G में Android V10 Q देखने को मिलती है Battery की बात करे तो दोनों फोन में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करे तो दोनों फोन में सेम ही दो Colors Option देखने को मिलते है सब Information देखने के बाद बात करे प्राइस की तो Galaxy M32 5G में दो Variant देखने को मिलते है जिसमें की 6GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 20,999 रूपीज, 8GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 22,999 रूपीज में मिलता है और बात करें Moto G 5G की तो उसमें एक ही Variant मिलता है जो की 6GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 22,990 रूपीज में मिलता है Finally बात करें है Result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main Camera में दोनों फोन सेम ही है Front, Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों, अब हम Same Price में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 10 Pro है जो की 17,857 रुपे में मिलता है दुसरा Samsung Galaxy F62 है जो की 22,399 रुपे में मिलता है तीसरा Samsung Galaxy A22 5G है जो की 18,149 रुपे में मिलता है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M42 5G है जो की 21,950 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना